नमस्कार दोस्तों, हेल्थ हीलिंग एंड homeopathy के इस नए वीडियो में आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत है। मैं doctor S P Dey, consultant homeopathic physician and clinical nutritionist from Siliguri West Bengal से आज आप लोगों के लिए लेके आया हूं miasm द practical utility. Homeopathy का सबसे ज़्यादा वितर्कित, सबसे ज़्यादा विवादमय जो पॉइंट है वो है miasm. अगर आप homeopathy प्रैक्टिशनर है, homeopathy स्टूडेंट है, homeopathy डॉक्टर हैं, अगर आप प्रैक्टिस करते हैं तो miasm के ऊपर आपको बहुत ज़्यादा जानने का ज़रूरत है। हाँ दोस्तों, ज़रूरत है, practical यूटिलिटी इस चीज़ का है। बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट हम लोगों के प्रैक्टिस में ये प्ले करता है। और सबसे ज़्यादा फोकस आपको क्यों देना चाहिए मायाज्मेटिक प्रिस्क्रिप्शन में कि ये आपका प्रिस्क्रिप्शन का टाइमिंग्स, हाँ दोस्तों, जो केस टेकिंग करके इवालुएट करके कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी आप सिलेक्ट कर रहे हैं, इसका जो टाइम लगता है ये आपका टाइमिंग शॉर्ट कर देता है। ये आपका डायरेक्ट जो आप कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन ढूंढने वाले हैं कौन सा, उसमें आपका डायरेक्ट ये निशाना लगाता है। और ये जो पार्ट है इसको लेके बहुत सारे डिबेट है कि miasm ये है वो है, miasm बैक्टीरिया है, बैक्टीरियल स्टेट है, इसमें हम लोग नहीं जाएंगे। What is actually in philosophy और साइंस इन miasm, इसमें हम लोग नहीं जाएंगे। प्रैक्टिकली हम लोग इसको कैसे देखते हैं, प्रैक्टिकली हम लोग इसको कैसे सोचते हैं, इसका कुछ उदाहरण जो एग्जाम्पल्स है जो मैं करता हूं। 16-17 ईयर्स से मैं homeopathy प्रैक्टिस कर रहा हूं। उसके पहले मैं 6 साल homeopathy स्टूडेंट था BHMS में। जो मैंने देखा, जो मैं सीखा, जो मेरा एक्सपीरियंस है वो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। सबसे पहले है दोस्तों, अगर आप मेरा वीडियो देख रहे हैं अंत तक वीडियो को जरूर देखिएगा। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा कि कैसे यूटिलिटीफुल homeopathy लर्निंग सीरीज के वीडियो मैं आप लोगों के लिए अक्सर लेके आते रहता हूं। तो दोस्तों, <clears throat> homeopathy में सिलेक्शन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन के लिए miasm बहुत इंपॉर्टेंट है। सिम्टम्स जो आप ले रहे हैं उसका मायाज्मेटिक कवरेज कितना है। सपोज एक पेशेंट आपके पास आया, 20-22 साल का एक लड़का, उसका रेनल स्टोन हुआ है और वो हिस्ट्री दे रहा है कि मेरा 16 साल के उम्र में अपेंडिसाइटिस ऑपरेशन हो चुका है। अभी सिम्टम्स प्रोमिनेंसी में आपका लाइकोथुजा, ये दो मेडिसिन, कैल्केरिया कार्ब, लाइकोथुजा, तीन मेडिसिन आ रहा है। आप सोचने बढ़ गए, बैठ गए कि किसको हम इस पेशेंट को कौन सा कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन दे कि इसको जल्दी आराम मिल जाए।
तो पेशेंट का जो पास्ट हिस्ट्री है, इसमें पेशेंट ने ऑलरेडी दो प्रोमिनेंट साइकोटिक nature का दे दिया है and all psychotic past history को हम लोग प्रीडोमिनेंट साइकोटिक स्टेट्स पकड़ के चलेंगे। तो 16 साल के उम्र में उसका अपेंडिसाइटिस हुआ, उसके बाद उसका 20-22 साल में रेनल स्टोन हुआ, फिर आपके पास आया। तो ये जो डीप सीटेड साइकोटिक मैनिफेस्टेशंस है, क्योंकि रेनल स्टोन का जो स्टेज में आपके पास आया उसको हम लोग साइकोटिक पकड़ के चलेंगे, अपेंडिसाइटिस को हम लोग साइकोटिक पकड़ के चलते हैं। तो ये जो स्टेट्स है इसको आप प्रोमिनेंट एंटी साइकोटिक आपको इस अभी मेडिसिन आपको सिलेक्ट करना है। अभी आप मटेरिया में स्टडी करेंगे तो लाइको एंड कैलकेरिया एंड थुजा में डीप सबसे ज़्यादा साइकोटिक आपको थुजा मिलेगा। अगर पेशेंट का कोई भी कैरेक्टरिस्टिक या मैक्सिमम कैरेक्टरिस्टिक थुजा के साथ आपका कॉरस्पॉन्ड करता है तो आप ज़रूर उसको थुजा दीजिएगा। थुजा से स्टार्ट कीजिएगा, फिर उसका साइकोटिक सिम्टम्स कम होगा, साइकोटिक कुछ भी फिजिकल जनरल मेंटल जनरल्स कम होगा तो लाइको या कैलकेरिया में आ जाएगा। सेकेंड प्रेस्क्रिप्शन में आप लाइको कैलकेरिया में जा सकेंगे। ऐसे ही homeopathy होता है और ऐसे ही homeopathy कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन काम करता है। अभी आप ये एक मायाज्मेटिक स्टेट है पेशेंट में। अभी इसको हम लोग ऐसे अगर सोचते हैं कि एक पेशेंट आपके पास आया जो जिसको रूमेटॉइड आर्थराइटिस है, तो rheumatoid arthritis is generally startingly is it is psychotic. जब उसका परमानेंट जो क्लॉ हैंड वगैरह हो जाता है, ऐसा हो जाता है, तो आप उसको सिफिलिटिक स्टेट पकड़ सकते हैं। साइकोसिफिलिटिक nature का रूमेटॉइड आर्थराइटिस होता है, बेसिकली साइकोटिक होता है। अभी पेशेंट बोल रहा है कि मैं 10 साल से डायबिटिक हूँ, 12 साल से माइग्रेन का मेडिसिन ले रहा हूँ, 5 साल से हाइपरटेंसिव टेंशन का मेडिसिन ले रहा हूँ। तो ये जो कॉम्प्लेक्स केस है इसमें बहुत सारे सिम्टम्स आपको आ जाएंगे, बहुत सारे एलोपैथी मेडिसिन उसका चल रहा है, फिर भी आपके पास आए हैं। अभी आपका रूमेटॉइड आर्थराइटिस का पेन उसको मिनिमाइज करके दिखाना है, तभी वो पेशेंट आपके पास बार बार आएगा, रूमेटॉइड आर्थराइटिस धीरे धीरे क्योर होगा। तो ये जो कॉम्प्लेक्स मायाज्मेटिक स्टेट्स है इसमें आपको पेशेंट का फैमिली हिस्ट्री, पास्ट हिस्ट्री से ज़्यादा आपको जो देना है, पेशेंट का प्रेजेंट स्टेट ऑफ सिम्टम्स क्या है। अगर उसका पेन नाइटली एग्रावेशन हो रहा है, फी पार्स्पिरेशन हो रहा है, ऑफेंसिव ओडोर आ रहा है, तो आपका अभी जो रिमेडी है उसमें सिफिलिटिक कवरेज ज़्यादा होना चाहिए। जो ये जो चीज़ है जो मैंने अभी आपको बताया, ये बहुत दिन प्रैक्टिस करने के बाद ही होता है। तो ऐसे करके हम लोग मायाज्म एंड मायाज्मेटिक स्टेट को कवर अप कर लेते हैं। केस टू केस से वेरी करता है, एक्यूट केस में भी अलग, क्रॉनिक केस में भी अलग अलग वेरी करेगा।
ऑथेंटिकेट द रेमेडी. देखिए, जो मेडिसिन आपने सिलेक्ट किया, कभी ऐसा होता है कि miasm के बारे में आपने उतना सोचा नहीं, लेकिन ये एक रेमेडी आपने सिलेक्ट कर लिया, देने में कॉन्फिडेंस आ नहीं रहा है, तो इसका past history, family history, patient का past history and family history में प्रीडोमिनेंस ऑफ द जो miasm है, अगर उससे वो मिल जाता है तो आपको देने में ऑथेंटिकेट हो जाता है। तो सिलेक्ट द रेमेडी बोल्डली, जो मैंने पहले बताया, पहले केस में थूजा को आप बोल्डली सिलेक्ट कर सकते हैं। एक्चुअली क्या होता है, जब आप पूरा सिम्टम्स ले लेते हैं, constitutional medicine, physical general, mental general अच्छे तरह से, तब आपका एक या दो रेमेडी में आपका सोच अटक जाता है। तो ये जो एक या दो रेमेडी में आपका सोच अटक गया है, इसमें आपको miasm हेल्प करता है कौन से रेमेडी में हम लोग अभी इसको दें। देखिए, आजकल बहुत सारे के प्रिस्क्रिप्शन हो रहे हैं, कभी-कभी ऐसा भी प्रिस्क्रिप्शन हमको देखने को मिलता है कि एक पेशेंट का कॉम्प्लेक्स स्टेट में दो तीन मेंटल सिम्टम्स लिया, उसको रिपर्टरी से कन्वर्ट कर लिया, कंफर्म कर लिया, उसी हायोसियामास या ओजोन या आ, कोई भी एक सिम्टम्स दे, मेडिसिन दे दिया। तो इससे क्या होता है, इससे सिम्टम्स मिनिमाइजेशन पेशेंट का बेटरमेंट तो हो जाएगा, लेकिन लॉन्ग टर्म में पेशेंट को treatment में अगर रख, रख के आप उसको धीरे धीरे क्योर करना चाहते हो, नहीं करेंगे, तो आपको उसमें miasm का हेल्प लेना ही पड़ेगा। देखिए, मायाज्मेटिक सिम्टोमेटिक सिमिलिमम आपका जो होता है वही मायाज्मेटिक सिमिलिमम होता है। हम लोगों को जानना और स्टेट को एनालिसिस करना एंड प्रेजेंट सिम्टम में पेशेंट का फ्लेयर अप कौन सा है, इसमें आपका हम लोगों को कोइंसाइड करना प्रॉब्लम हो जाता है। जैसे हैनीमैन ने सबसे पहले बोला है अपने ऑर्गेनन में या क्रॉनिक disease में भी बोला है कि अगर मिक्स्ड मायाज्मेटिक स्टेट है तो प्रोमिनेंट मायाज्मेटिक जो सिम्टम्स है, जो पेशेंट का प्रोमिनेंट अभी सिम्टम्स है उसको ठीक करो। इसके बाद पहले syphylis को ठीक करो, फिर psychosis को ठीक करो, फिर जाके psora को ठीक करो। तो एक पेशेंट, अभी आप बोलेंगे कि एक पेशेंट हम लोगों के पास जो आता है वो तो मिक्स्ड मायाज्मेटिक स्टेट लेके ही आता है, तो मिक्स्ड मायाज्मेटिक स्टेट लेके अगर पेशेंट हम लोगों के पास आएगा तो हम लोग कैसे समझेंगे कौन सा चीज को कभी कैसे ठीक करना है? ये आपको बोलेगा पेशेंट का सिम्टम्स। पेशेंट का सिम्टम्स, जो एक पेशेंट गैस्ट्रिक प्रॉब्लम लेके आपके पास आ रहा है, उसका खून का उल्टी हो रहा है, हिमाटेमेसिस हो रहा है, दैट इज सिफिलिटिक। लेकिन उसको पेन हो रहा है, खून का उल्टी वगैरह नहीं हो रहा है, लगातार रिगर्जिटेशन ऑफ द फूड्स हो रहा है, बर्निंग हो रहा है, तो ये सॉरी साइकोटिक। तो ये नेचर्स, इसको लेके मैं अलग अलग वीडियो बनाऊंगा कि psora का सिम्टम्स क्या है, प्राइमरी एंड सेकेंडरी, syphylis का सिम्टम्स क्या है, primary and secondary, and psychosis का सिम्टम्स क्या है, प्राइमरी एंड सेकेंडरी। तो आप दो मेरे चैनल पे बने रहिएगा। अगर आपको homeopathy सीखना है, ठीक से जज करना है तो। और ये एक प्रॉब्लम होता है कि जो नए प्रेस्क्रिप्शन कर रहे हैं उनमें कि सिम्टम्स मिला के एक मेडिसिन, सपोज एक रूमेटॉइड आर्थराइटिस के केस में कॉस्टिकम आ गया, आप कॉस्टिकम दे दिए, अच्छा काम भी किया, क्योर भी हो गया, लेकिन सेकेंड प्रेस्क्रिप्शन में आप जाएंगे जब वो आके बोलेगा डॉक्टर साहब आपने जो मेडिसिन मुझको दिया था तीन चार महीना तो मैं बहुत अच्छा रहा, अभी तो मेडिसिन काम नहीं कर रहा है, अभी क्या। तो यहाँ पे आप देखिएगा दूसरा मायाज्मेटिक जो सिम्टम स्टेट है वो उठ के आ रहा है। कॉस्टिकम आप जब दिए थे प्रीडोमिनेंटली साइकोटिक था, अभी सिफिलिटिक या सोरिक आ रहा है। तो ये जो पॉइंट है इसमें आपको बहुत ज़्यादा एम्फासिस करना है। ऐसा कुछ नहीं है कि आपको हाथी घोड़ा बहुत ज़्यादा कुछ सीखना है, आपको जो सीखना है पेशेंट का मायाज्मेटिक इवैल्यूएशन। एक एज्मा का पेशेंट में अगर आप उसका पास्ट हिस्ट्री में देखिएगा कि मम्मी को, पापा को, दादा नाना को, नानी को, किसी को एज्मा था, तो डेफिनेटली आपका पेशेंट is predominantly antipsychotic. अभी ऐसा हो सकता है जब वो आपके पास आए और सिफिलिटिक या सोरिक मैनिफेस्टेशन ज़्यादा है, तब आप सोरिक या सिफिलिटिक मेडिसिन देके उसको कवर अप कर सकते हैं, लेकिन एक ना एक टाइम में आपको प्रीडोमिनेंट एंटीसाइकोटिक मेडिसिन में जाना ही पड़ेगा। यही है practical यूटिलिटी ऑफ miasm. और भी बहुत सारे पॉइंट्स है प्रैक्टिस में miasm के लेके, जैसे ब्लॉक रिमूवल मेडिसिन। देखिए एक पेशेंट आपके पास मिक्स्ड मायाज्मेटिक स्टेट्स में ही अक्सर क्रॉनिक disease के पेशेंट्स हम लोगों के पास आते हैं, तो एक टाइम में हम लोगों का जरूरत पड़ता है कि इसको ब्लॉक रिमूव करे, तो psora हो तो सोरिक, syphylis हो सिफिलिक, साइकोटिक हो तो साइकोटिक, ब्लॉक रिमूवल मेडिसिन आपको आप दे सकते हैं। कैसे दे सकते हैं? देखिए एक पेशेंट मिक्स मायाज्मेटिक स्टेट लेकर आया, psora का आपने treatment कर दिया, जो सिम्टोमेटिक मेडिसिन था उसी से आपने पेशेंट को रिलीफ मिल गया। रिलीफ मिलने के बाद पेशेंट बोल रहा है मुझको अभी तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जो प्रॉब्लम लेके मैं आपके पास आया था वो काफ़ी हद तक सेवेंटी परसेंट कम हो गया है, थर्टी परसेंट अभी तक कम नहीं हुआ है। ये जो थर्टी परसेंट रिमेनिंग कम नहीं हो रहा है, वेल सिलेक्टेड मेडिसिन फेल कर रहा है, यहाँ पे पेशेंट का predominant family and past history में क्या मायाज्मेटिक ब्लॉकेज है, मायाज्मेटिक फ्लेयर अप क्या है, उसको एक एंटी साइकोटिक जैसे मेडोरिनम वन एम या टेन एम या थुजा वन एम टेन एम देने से उसका वो साइकोटिक ब्लॉक हट जाता है और उसका रिमेनिंग जो सिम्टम्स है वो आपका फ्लेयर अप हो जाता है, या फिर जो रिमेनिंग सिम्टम्स रहेगा उसी सिम्टम्स के ऊपर आप मेडिसिन देंगे तो आपका मेडिसिन काम करना स्टार्ट कर जाएगा। जैसे अक्सर फिक्स्ड miasm में हम लोग करते हैं कि डॉक्टर साहब टाइफाइड होने के बाद मेरा बाल झड़ने का प्रॉब्लम स्टार्ट हुआ, दस साल हो गया, बहुत सारा चीज़ कर लिया लेकिन अभी तक ठीक नहीं हुआ, तो यहाँ पे आपका प्रिस्क्रिप्शन हुआ टाइफाइडिनम टू हंड्रेड। तो टाइफाइडिनम टू हंड्रेड आप फिक्स्ड miasm जो है उसका ब्लॉक रिमूव करने के लिए दे सकते हैं। क्रॉनिक miasm में भी आप ऐसे दे सकते हैं। अक्सर अच्छे जो प्रैक्टिशनर्स है ऐसे दिया करते हैं। Homeopathy का क्लासिकलिटी यही है। आजकल जो यूट्यूब में चल रहा है कि एक दो बीमारी का सिम्टम सुन के तीन चार मेडिसिन दो दो, ये homeopathy का क्लासिकलिटी नहीं है।
और एक आता है देखिए pseudo chronic disease and artificial chronic disease. आजकल आपके पास जो पेशेंट्स आएंगे तो क्रॉनिक disease के पर्टिकुलर वो तीन चार एलोपैथी मेडिसिन लगातार लेते लेते थके हुए आएंगे और उसका जो साइड इफेक्ट है that is called artificial chronic disease, इसमें भी आपको पेशेंट के अकॉर्डिंग आपको चलना पड़ेगा। जो सिम्टोमेटिक लेयर है उसको आपको क्लियर करते करते जाना पड़ेगा। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो हो जाता है वो है, अक्सर डॉक्टर्स बोलते हैं, अक्सर स्टूडेंट्स मुझको बोलते हैं कि जो सिम्टोमेटिकली मेडिसिन इंडिकेट करेगा हम लोग तो वही देंगे, miasm हम लोग क्यों कवर अप करें। देखिए पेशेंट को फुल्ली क्योर करने के लिए जब when selected medicine जब आपका फेल होता है तब, जब फिक्स्ड miasm या क्रॉनिक miasm का ब्लॉक रिमूव करना है तब, और सेकेंड प्रिस्क्रिप्शन में miasm आपको इतना हेल्प करता है कि आपका बहुत ज़्यादा काम सहज हो जाता है। और फर्स्ट प्रिस्क्रिप्शन में कॉन्फ्यूजिंग स्टेट्स में, कॉन्फ्यूजिंग सिम्टम्स में बहुत सारा पेशेंट्स हम लोगों के पास आता है। वहाँ पे अगर आप न्यूमेरिकल टोटलिटी करें कि पेशेंट का कैरेक्टरिस्टिक को पूरा रिपर्टरी में डाल दे और वहाँ से जो मेडिसिन आया वही मेडिसिन पेशेंट को दे दे तो पेशेंट अच्छा रहेगा, लेकिन बहुत अच्छा नहीं रहेगा। वहाँ पे अगर आप मायाज्मेटिक एंगल से सोचे और मायाज्मेटिक जो कवरेज करके, जैसे पल्सेटिला का एक केस में आपने मेडोरिनम दे दिया, सल्फर का एक केस में आपने सोराइनम दे दिया, मार्क्सॉल का एक केस में आपने सिफिलाइनम दे दिया, या नाइट्रिक एसिड का एक केस में आपने मार्क्सॉल दे दिया, या कैल्केरिया का एक कार्ब का एक केस में आपने सल्फर दे दिया, लाइकोपोडियम का एक केस में आपने सल्फर आप दे दिया, तो पेशेंट को मैजिकल रिलीफ मिल जाता है और क्योर बहुत ज़्यादा रैपिडली प्रोग्रेस होता है। तब आप जो क्लासिकल homeopathy है पूरा आप तब कर सकेंगे। miasm के ऊपर मैं पूरा एक सीरीज लेकर आऊँगा, क्या है miasm का सिम्टम्स, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी, कैसे उसको एप्लीकेशंस करना है, किस कितना गुरुत्व उसको, उसको देना है, कितना वेटेज उसका है। मेरे चैनल पे बने रहिएगा। अगर आप नए हैं बेल आइकॉन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब करके कर दीजिएगा, और अगर ये वीडियो आपको काम का लगा तो अपने सोशल मीडिया हैंडल में इसको शेयर करना मत भूलिएगा दोस्तों। नमस्कार।